दोस्तों जानिए मल्टी वेंडर ग्रोसरी एप्लीकेशन कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है आपके लिए अगर आप इस फील्ड में नए हैं या फिर अगर आप इस फील्ड में उतरना चाहते हैं या फिर आप सोच रहे हैं कि आपको multi vendor grocery application start करना चाहिए। दोस्तों आप सभी को पता है कि अभी मार्केट में jiomart मुंबई में लॉन्च हो चुका है। अभी हर जगह धीरे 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 jiomart, जहाँ तक मुझे पता है पूरे इंडिया में, में भी हो सकता है दो महीने तीन महीने या चार महीने में हर जगह लॉन्च हो जाएगा jiomart. ठीक है, jiomart के कई फ़ायदे इस टाइम दुकानदारों को भी मिलेंगे और जो यूज़र्स हैं, जियो के सब्सक्राइबर्स हैं, जियो यूज़र्स जो हैं, जो जियो को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि jiomart जो है उनकी फैसिलिटीज़, उनके जो उनका जो काम करने का तरीका है, अगर इसके बारे में अगर आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको ना जाने कितने वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, लेकिन jiomart आपके एरिया में आने से पहले आप खुद का एक अपना मार्ट बना सकते हो। ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है jiomart इस टाइम कस्टमर से, मतलब कस्टमर तो एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और जो दुकानदार हैं, जो लोकल दुकानदार होते हैं, उनके साथ मिल के कस्टमर को अच्छी सर्विस प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा है। क्योंकि आप सभी को पता है ऑनलाइन मतलब अभी कितना ज़्यादा ग्रोसरी मार्केट बहुत ज़्यादा उठ के ऊपर आया है, क्योंकि लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा, अगर सबसे ज़्यादा किसी ने बिज़नेस किया है तो एक तो मेडिकल, दूसरा किराना वगैरह और सब्जी वगैरह तो खैर उनका चला है ठीक ठाक, लेकिन सबसे ज़्यादा दो ही दो जो बिज़नेस है सबसे ज़्यादा चले हैं इंडिया में। ठीक है, फर्स्ट मेडिकल, सेकंड किराना। तो अभी कहीं कहीं बीच बीच में आप सभी को पता होगा लॉकडाउन दस दिन का पंद्रह दिन का किसी किसी स्टेट में लग रहा है। इसके पहले यूपी में लगा था, अभी हमारे पुणे में भी लगा हुआ है, महाराष्ट्र में लगा हुआ है इस टाइम। ठीक है, तो इस टाइम जो यूज़र्स हैं उनको आ, मतलब लॉकडाउन मतलब ऐसे बहुत स्ट्रिक्ट लॉकडाउन लगा हुआ है इस टाइम महाराष्ट्र में, इवन किराना का दुकान तक खुले नहीं है। ठीक है, तो इस सिचुएशन में क्या करें अब यूज़र, तो इसके लिए अभी ऑनलाइन सिस्टम हर जगह हो चुका है। ऑनलाइन सिस्टम कुछ लोग व्हाट्सएप पे ऑर्डर कर लेते हैं, फ्रूट्स हो या वेजिटेबल हो या फिर आप कह लीजिए ग्रोसरी का कोई प्रोडक्ट हो, तो जो उनके आसपास लोकल एरिया का जो दुकानदार होता है उसका व्हाट्सएप नंबर कॉन्टैक्ट लेकर उस पर व्हाट्सएप पे आजकल लोग ऑर्डर कर ले रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए जियो ने लॉन्च किया है jiomart, जो कि इंडिया में हर जगह भी लॉन्च होने वाला है। ठीक है, लेकिन आप अपना jiomart आने से पहले आप अपना खुद का मार्ट मार्केट में लाके कैसे आप ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, जब jiomart आएगा उस टाइम देखा जाएगा, जब हर जगह लॉन्च होगा उससे क्या यूज़र को बेनिफिट हो रहा है और क्या दुकानदार को बेनिफिट हो रहा है। लेकिन अगर आप अपना मार्ट लॉन्च कर देते हो और उससे बहुत अच्छा फ़ायदा आप अपने ही एरिया में देने लगोगे अपने दुकानदार को, तो वो आखिर क्यों jiomart jiomart पे माइग्रेट होगा। ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है जो jiomart करने वाला है वो ऑलरेडी हम लोग सेल कर रहे हैं मल्टी वेंडर एप्लीकेशन, जिसके अंदर अब मल्टी वेंडर एप्लीकेशन में आपको क्या करना होता है, क्या फ़ायदा होता है, मैं आपको अच्छे थोड़ा समझा देता हूँ। एक्चुअली मल्टी वेंडर एप्लीकेशन में आपको काम करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, मल्टी वेंडर एप्लीकेशन में आप दुकान वालों के साथ कोलैबोरेट में रहते हो। ठीक है, मल्टी वेंडर एप्लीकेशन में एक आपको चार चीज़ें मिलती हैं। एक होता है आपका मास्टर पैनल, दूसरा होता है एक वेंडर पैनल, जो कि आपका दुकान जिसके साथ आपने कोलैब किया है। समझ के चलिए कि आप एक सोसाइटी में रह रहे हैं, उस सोसाइटी में पाँच दुकान हैं, ठीक है। एक किराना का है, एक चिकन एग का है, एक फ्रूट का है, एक वेजिटेबल का है, ऐसा करके हम ऑप्शन ले लेते हैं, ठीक है। आपने एक एप्लीकेशन बनवा लिया और उन चारों को एक पैनल दे दिया है, उनसे अच्छे से कोलैब करके, हालांकि कैसे कोलैब करना है, कैसे बातचीत करनी है, इसके लिए हम आप हमारी मैनेजमेंट सर्विस ले सकते हैं, ठीक है। आपने कोलैब करके अपना जो वेंडर पैनल है वो चारों को दे दिया है, ठीक है। और कस्टमर के पास आपकी सोसाइटी में जो भी रह रहा है उस उन सभी के पास आपका एप्लीकेशन होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए प्रमोशन कैसे करना है, प्रचार कैसे करना है, कस्टमर से कैसे बातचीत करनी है, उनको अपना एप्लीकेशन कैसे यूज़ कराना है, इसके लिए भी आप हमारी मैनेजमेंट सर्विस ले सकते हैं, ठीक है। कस्टमर के साथ कस्टमर के पास आप लाइक आपका एप्लीकेशन है और आपके पास मास्टर पैनल है और वेंडर के पास उसका वेंडर पैनल है और एक एप्लीकेशन है डिलीवरी बॉय का। डिलीवरी बॉय का जो एप्लीकेशन है, आप अपने अगर खुद के डिलीवरी बॉय रख रहे हो तो आप उन्हें दे दीजिए, या फिर अगर दुकानदार के पास उनका डिलीवरी बॉय है तो वो वो यूज़ करेंगे, क्योंकि डिलीवरी बॉय का जो एप्लीकेशन है उनको ये पता लगने के लिए रहता है कि आखिर उन्हें जाना कहाँ है, ऑर्डर कितने टाइम पे देना है, क्या ऑर्डर है, उनसे जो कस्टमर को जब उसने डिलीवर किया तो उसे साइन ले, साइन लेके आना है, ठीक है। ये डिलीवरी बॉय का काम रहता है। फिर वो चाहे आप अपना खुद का रख लीजिए डिलीवरी बॉय या फिर दुकानदार का रख लीजिए। अगर आप दुकानदार का डिलीवरी बॉय रख रहे हैं तो मतलब उसमें कोई चार्जेस मत लीजिए। अगर आप अपना खुद का डिलीवरी बॉय रख रहे हैं तो डिलीवरी बॉय का चार्जेस भी आप दुकानदार से ले सकते हैं, ठीक है। अब इसमें आपका क्या फ़ायदा है, आपने एप्लीकेशन बनवा लिया तो जो आपके वेंडर्स हैं, ठीक है, जिनको आपने वेंडर पैनल दिया हुआ है, तो जब भी कोई कस्टमर ऑर्डर करेगा तो वो आपको भी शो होगा, उनको भी शो होगा, ठीक है। तो इससे आपका भी टाइम बच रहा है, वो वेंडर उसको सामने दिख गया कि भाई ये ऑर्डर मुझे देना, वो ऑर्डर पूरा पैक करेगा, पैक करने के बाद वो अपना डिलीवरी बॉय डिलीवरी बॉय को भी भेज सकता है ऑर्डर डिलीवर करने के लिए, या फिर आपके डिलीवरी बॉय भी जा सकते हैं वहाँ पे ऑर्डर, उनसे ऑर्डर लेके डायरेक्टली डिलीवर कर देंगे, ठीक है। अपना रखेंगे तो फिर आपको थोड़ा और इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें आप वेंडर से, जो आपके चार वेंडर्स हैं, अगर उनसे आप टेन परसेंट कमीशन पे भी रहते हैं तो समझ के चलिए कि अगर एक दुकानदार से उनका टेन थाउजेंड का बिजनेस हुआ और वन थाउजेंड का उनका सिर्फ प्रॉफिट हुआ है, उसमें अगर आपको हंड्रेड रुपीज़ भी मिल रहा है, तो ऐसे चार पाँच दुकान वालों से अगर आप कोलैब कर ले रहे हो तो दिन का एक दुकान से भी अगर आपको दो सौ आ रहा है या सौ आ रहा है, तो मिला जुला कर अगर हम 200 पकड़ते हैं तो पाँच दुकान वालों से अगर आपने कोलैब करके रखा है तो आपका पर डे का वन थाउजेंड रुपीज़ होता है, जो कि ये रियल टाइम कैश आपको पर डे का आ रहा है, ठीक है। एक तो आपका बिजनेस चल रहा है, रियल टाइम में आपको कैश भी आ रहा है, और ये बिजनेस ऐसे हैं कि अगर आपने सर्विस अच्छी दी तो ये लॉन्ग टर्म तक, मतलब आप इस पर डिपेंड रह सकते हैं, आप इस पर सोच सकते हैं कि हाँ आप भविष्य में आने वाले जो वर्क हैं वो आप इसके भरोसे कर सकें, ठीक है। तो ये बिजनेस डेफिनेटली मेरे काफ़ी कस्टमर्स हैं जो कर रहे हैं, अभी मल्टी वेंडर की तरफ माइग्रेट भी हो रहे हैं, ठीक है, और अभी हमने खुद स्टार्ट किया है। तो आप क्या कर सकते हैं इसको, मतलब इसमें आपका वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहता है और इसके साथ मतलब आप जो ये वन टाइम इन्वेस्ट करते हो इसमें आपको लाइफ टाइम तक इनकम आता रहता है, क्योंकि आपने उनके साथ कोलैब कर लिया, दुकान वालों के साथ, प्रोडक्ट भी उनका जा रहा है, सब कुछ कस्टमर को भी वही डिलीवर कर रहे हैं। एक्चुअल में आपका इसमें क्या काम रहता है कि आप मैनेजमेंट, मतलब एक तो आपका एप्लीकेशन और आपका सॉफ्टवेयर यूज़ हो रहा है, ठीक है, वो जो चार वेंडर है वो आपका सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, तो आप उसमें ऑफर्स वगैरह है ना, आपका सर्वर यूज़ हो रहा है, तो इन सब चीज़ों के लिए आपका मतलब सब कुछ एप्लीकेशन यूज़ हो रहा है, आपका सर्वर यूज़ हो रहा है, इसलिए आप उनसे टेन परसेंट कमीशन ले सकते हो, ठीक है। अगर ऐसे चार दुकान से भी आप टेन परसेंट पे हो जाते हो और अच्छी सर्विस हमेशा देते रहते हो तो jiomart आके भी कोई मतलब नहीं निकलेगा, क्योंकि आप अगर बेस्ट सर्विस दे रहे हो अपने एरिया में तो डेफिनेटली आप ही सबसे ज़्यादा चलोगे, क्योंकि अगर jiomart में कुछ प्रॉब्लम आया तो वो कस्टमर को कॉल करेंगे, वो आएंगे या नहीं आएंगे, कुछ अभी आगे वो उन, उनकी जैसी भी सर्विस हो, बट आप लोकल हो वहाँ के, ठीक है, तो आप अपने एरिया में कर रहे हो तो लोग आप पे ज़्यादा ट्रस्ट करेंगे, jiomart से भी ज़्यादा आप पे लोग ट्रस्ट करेंगे, तो वो आने वाला है। अगर आप अभी ये स्टार्ट कर देते हो बिजनेस तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि रियल टाइम मतलब कैश आपका है ना, बस आपने तो कोलैब कर दिया, रियल बिजनेस की तरह आप चला रहे हो, और इन्वेस्टमेंट कितना है आपका, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक आपका इन्वेस्टमेंट रहता है, जिसमें आपको सर्वर और एप्लीकेशन दोनों मिल जाता है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपको ये स्टार्ट करना चाहिए, मल्टी वेंडर ग्रोसरी एप्लीकेशन आपको स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। और अगर आप करने में इंटरेस्टेड हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो नॉलेजफुल लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो अभी जस्ट मुझे कॉल कीजिए।